नमस्कार, मैं dushyant singh एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं इस उम्मीद के साथ कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। इसके साथ साथ आपकी UPPCS prelims की तैयारी भी बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही होगी। economics पर हम दस क्लासेस अब तक कर चुके हैं, ये ग्यारहवां क्लास है जिसमें हम भारतीय vitt bajar के विषय में बात करेंगे और कुछ जो महत्वपूर्ण चीज़ें हो सकती हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उन पर चर्चा करेंगे। economics का जो सिलेबस है आपका वो लगभग समाप्ति की ओर है। एक से दो दिन में जो बचा हुआ कंटेंट है, बची हुई क्लासेस हैं, वो अपलोड हो जाएंगी। तो economics का जो पार्ट है आपका पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। UPPCS prelims के लिए जितना मैंने कराया है आप इतना कर लीजिएगा, इसके अलावा economics में आपको इससे ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए क्लासेस स्टार्ट करते हैं। भारतीय vitt bajar को समझते हैं। भारतीय vitt bajar होता क्या है? ये अर्थव्यवस्था का एक ऐसा पार्ट है जहां पर दो तरह के लोग होते हैं। एक वे लोग होते हैं जिनके पास ज़्यादा पैसा होता है, एक वे लोग होते हैं जिनको पैसे की आवश्यकता होती है। तो इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि जो अतिरिक्त धन वाला पक्ष होता है, जिसके पास ज़्यादा पैसा होता है, वो इस market में क्या करता है, निवेश करता है, इन्वेस्टमेंट करता है। या फिर जो अलग अलग कंपनियां होती हैं, अलग अलग जो कह सकते हैं औद्योगिक इकाइयां होती हैं, उनके शेयर्स को खरीदता है, उनमें अपनी हिस्सेदारी को सुनिश्चित करता है। दूसरा पक्ष एक ऐसा पक्ष होता है जिस पर पैसे की कमी होती है, धन का अभाव होता है, तो वो क्या करता है, अगर पहले से उसके पास में किसी कंपनी की हिस्सेदारी है या कोई शेयर्स हैं, उनको बेचने का काम करता है। इसके साथ साथ अगर उसको और ज़्यादा पैसे की आवश्यकता है तो ऋण लेने का काम करता है। तो इन शॉर्ट यहाँ से एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि भारतीय vitt bajar एक ऐसा बाजार है जहां पर अतिरिक्त धन वाला पक्ष और कम धन वाला पक्ष जो होता है उसके बीच में आपसी पैसे का लेन देन होता है। भारतीय vitt bajar को हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक आपका मुद्रा बाजार, दूसरा आपका पूंजी बाजार। मुद्रा बाजार से जुड़ी हुई दो समितियां हैं। इन समितियों के नाम आपको विशेष रूप से याद रखने हैं कि मुद्रा बाजार की जो स्थापना हुई थी उस स्थापना से रिलेटेड दो समितियां, एक आपकी चक्रवर्ती समिति, एक आपकी वाघुल समिति। ठीक है, चक्रवर्ती समिति उन्नीस सौ पचासी, वाघुल समिति उन्नीस सौ सतासी। इन दोनों समितियों की सिफारिशों के आधार पर ही भारतीय vitt bajar में मुद्रा बाजार की स्थापना की गई थी। मुद्रा बाजार में क्या होता है, जो लेन देन होता है पैसे का वो अल्पकालिक होता है, ठीक है, और पूंजी बाजार में जो लेन देन होता है पैसे का वो ज्यादा समय के लिए होता है, दीर्घावधि के लिए होता है। तो मुद्रा बाजार में जो पैसे का लेन देन होता है वो एक वर्ष से कम समय के लिए होता है। एक वर्ष से कम अवधि का जो लेन देन होता है, अल्पकालिक लेन देन, वो मुद्रा बाजार के अंतर्गत होता है। और पूंजी बाजार की अगर हम बात करेंगे तो दीर्घ अवधि का ये vitt bajar होता है। इसमें धन का लेन देन एक वर्ष या उससे ज्यादा समय की अवधि के लिए किया जाता है। ठीक है, अब मुद्रा बाजार जो है, इस मुद्रा बाजार के कुछ उप बाजार हैं, मिनी market है, वो कौन कौन से हैं और इनसे जुड़े हुए प्रश्न पूछे जा सकते हैं। जैसे आपसे एक सामान्य सा प्रश्न पूछ लिया कि कॉल money बाजार क्या होता है, ठीक है, या कॉल money बाजार में जो लेन देन होता है या पैसे का जो भी ट्रांसफर होता है वो कितने दिनों तक उसको उधार दिया जा सकता है। तो कॉल money बाजार के अंतर्गत चौदह दिनों तक, मैक्सिमम चौदह दिनों तक जो है पैसा उधार दिया जा सकता है। ट्रेजरी बिल क्या होता है, इसके द्वारा केंद्र सरकार जो होती है वो अल्पकालिक ऋण प्राप्त करती है। ठीक है, इसमें जो ट्रेजरी बिल होते हैं वो कितने दिवस के आ, आ, कह सकते हैं कितने दिवस के लिए उनको उधार दिया जाता है पैसा, तो वो इक्यानवे, एक सौ बयासी, तीन सौ चौंसठ, ठीक है, अलग अलग तीन कैटेगरियां इसकी, इक्यानवे दिनों के लिए, एक सौ बयासी दिनों के लिए, तीन सौ चौंसठ दिनों के लिए जो है ये ट्रेजरी बिल से रिलेटेड होता है।
वाणिज्यिक बिल क्या होता है? जो वित्तीय संस्थान होते हैं या सहकारी बैंक होती हैं या म्यूचुअल फंड कंपनियां जो होती हैं वो इसको यूज करती हैं। जमा प्रमाण पत्र एक ऐसा प्रमाण पत्र है जो बैंकों द्वारा अपनी तात्कालिक धन कमी को पूरा करने में यूज किया जाता है, जमा प्रमाण पत्र। वाणिज्यिक पत्र क्या होता है? कंपनियों द्वारा अल्पकाल के लिए, कम समय के लिए ऋण के प्रयोग के लिए जिस पत्र का प्रयोग किया जाता है वो वाणिज्यिक पत्र होता है। ठीक है। इसके अलावा मुद्रा बाजार म्यूचुअल फंड जो है एम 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 एफ, इसकी स्थापना जो हुई थी नाइनटीन नाइंटी टू में हुई थी। ये प्रश्न जो है गिल्ट एड बाजार का, ये कई बार पूछा गया है। आप देखेंगे प्रीवियस previous year questions में तो ये चीज़ आपको देखने को मिल जाएगी। गिल्ट एज्ड बाजार जो है वो क्या होता है? यहाँ पर क्या होता है, जो सरकारी प्रतिभूतियां होती हैं, गवर्नमेंट सेक्टर्स के जो शेयर्स होते हैं, उनका लेन देन जो है गिल्ट एज्ड बाजार के अंतर्गत किया जाता है। इसके अलावा आपसे ये पूछा जा सकता है कि discount and finance house of India D F H I की स्थापना कब हुई थी? तो ये नाइनटीन एटी एट में आर बी आई के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी और ये monetary market की एक विशेष संस्था के रूप में जानी जाती है। ठीक है। अब यहाँ से देखेंगे जो पूंजी बाजार था, पूंजी बाजार को हम मुख्य रूप से तीन भागों में बांटते हैं। एक होते हैं इसके अंतर्गत जितने भी इन्वेस्टमेंट एजेंसी जो होती हैं, निवेश संस्थान जो होते हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं। बैंकिंग सेक्टर से जुड़ी हुई चीज़ें पूंजी बाजार के अंतर्गत आती हैं और शेयरों का जो लेन देन होता है या जो शेयर market होता है वो भी पूंजी बाजार के अंतर्गत आता है। शेयर मारा शेयर market के विषय में जो क्लास थी आपकी वो पहले हो चुकी है। शेयर market से जुड़ी हुई जितनी भी इंफॉर्मेशन थी वो मैं आपको पहले ही दे चुका हूँ। अब इसके बाद में एक टर्म आता है आपका मुद्रा का स्टॉक। स्टॉक समझ रहे हैं आप, भंडार। स्टॉक का मतलब क्या है? भंडार। तो मुद्रा के भंडार के विषय में बात करेंगे। मुद्रा का भंडार कहाँ पे होता है? मुद्रा का भंडार अलग अलग जगह पर देखने को मिलता है। देखिए बैंक जो है ये भी मुद्रा का स्टॉक रखती हैं। आर बी आई हमारा जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ये भी मुद्रा का स्टॉक रखता है। आपके और हमारे पास भी कुछ करेंसी होती है, ये भी मुद्रा के स्टॉक में आती है। इसके अलावा जो डाकघर हैं वहाँ पे भी जो है लोग अपना जो पैसा है जमा करते हैं, तो वहाँ भी मुद्रा का स्टॉक। तो मुद्रा की जो मात्रा होती है, मुद्रा का जो स्टॉक होता है, उसका मापन किसके द्वारा किया जाता है? ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाता है। मुद्रा के मापन की चार जो है तरीके हैं, चार इसकी प्रवृत्तियां हैं, उनको देखते हैं। सबसे पहला है यहाँ पर एम वन। एम वन क्या होता है? ये जो है इकोनॉमी की भाषा में शॉर्ट टर्म है, आ, कह सकते हैं शॉर्ट टर्मिनोलॉजी है, इसको आप समझें। कभी कभी आपसे पूछ लिया जाता है कि मुद्रा के स्टॉक में एम वन का अर्थ क्या होता है। तो एम वन क्या है, एम वन के अंतर्गत क्या कौन कौन से मुद्रा के स्टॉक आते हैं या कौन कौन सी चीजें आती हैं, उनको देख लेते हैं। तो जनता के पास जितने भी करेंसी नोट होते हैं, जनता में हम और आप सभी लोग आ जाते हैं। जैसे आपके पास जितना भी पैसा है, चाहे वो नोटों के रूप में है, चाहे वो सिक्कों के रूप में है, वो सारा इसके अंतर्गत आता है। इसके अलावा बैंकों की मांग जमा, जिसमें बचत खाता जो आपका सेविंग अकाउंट होता है या जो आपका करंट अकाउंट होता है, चालू खाता जो होता है, उन सभी में जितना पैसा होता है वो भी एम वन के अंतर्गत आता है। इसके अलावा आर बी आई के पास में जो अन्य जमा पैसा होता है वो भी इसके अंतर्गत आता है। तो एम वन के अंतर्गत मुख्य रूप से तीन चीज़ें होती हैं, जनता के पास जितना करेंसी नोट और सिक्के हैं वो, बैंकों की मांग जमा, इसके अलावा आर बी आई के पास जो अन्य जमाएं होती हैं वो मिलाकर के एम वन बनता है। एम वन को जनरली हम कह सकते हैं कि जनता को उपलब्ध मुद्रा की जो मात्रा होती है वो एम वन के अंतर्गत आती है। इसके अंदर जो मुद्रा होती है वो संकीर्ण होती है, जिसकी इन्वेस्टमेंट में जो भूमिका होती है, कंट्रीब्यूशन होता है, ना के बराबर होता है। ठीक है।
दूसरा है एम टू। एम टू क्या है? इसमें एम टू के अंतर्गत जो चीजें आती हैं उसमें एम वन के अंतर्गत जितनी भी चीजें हैं वो प्लस डाकघर के पास जितनी भी जमा राशि होती है वो मिला करके एम टू बनता है आपका। यानी एम टू के अंतर्गत जो मुद्रा होती है, मुद्रा नंबर सेकंड जिसको कहते हैं, मुद्रा टू जो उसको कहते हैं, तो उसमें एम वन के अंतर्गत जितनी भी चीजें हमने बताई थी, जनता के पास करेंसी सिक्के प्लस आपका आर बी आई के पास अन्य जमाएं और बैंक की जो जम, कह सकते हैं जमा राशि जो होती है सेविंग अकाउंट करंट अकाउंट की, वो मिला करके प्लस उसमें डाकघर के पास जितनी भी जमा राशि है उसको और उसमें ऐड ऑन कर दिया जाए तो आपका एम टू बन जाता है, ठीक है। और डाकघर के पास जो जमा राशि होती है उसमें बचत खाते के रूप में भी पैसा होता है, इसके अलावा बचत योजनाओं के रूप में भी पैसा होता है। जैसे आपने देखा होगा डाकघर में हम लोग बचत खाता भी खोलते हैं, सेविंग अकाउंट भी खोलते हैं। इसके अलावा बहुत सारी योजनाएं जो गवर्नमेंट की होती हैं, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट की हैं चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट की हैं, उसमें बहुत सारा पैसा हम जैसे जैसे सुकन्या समृद्धि खाता जैसे उसमें खोलते हैं हम डाकघर में, तो उसमें हम अपना जो है पैसा डालते हैं। तो बचत योजनाएं बहुत सारी होती हैं, उन बचत योजनाओं में इन्वेस्ट किया गया पैसा, इसके अलावा जो सेविंग अकाउंट होते हैं डाकघर के वो मिला करके प्लस उसमें एम वन का जो अमाउंट है वो जोड़ दिया जाए, एड ऑन कर दिया जाए, तो एम टू जो है वो आपका बन जाता है। तीसरे नंबर पर एम थ्री आता है। एम थ्री में क्या क्या आता है? एम वन में जितनी सारी चीजें हैं वो इसमें आ जाएंगी। बैंकों की सावधिक जमाएं, बैंकों की सावधिक जमाएं, बैंकों में जितना पैसा जमा होता है वो, ठीक है, ये मिला करके आपका एम थ्री बन जाता है। और इसे व्यापक मुद्रा या सुलभ मुद्रा कहा जाता है, क्योंकि एम थ्री के अंतर्गत जितनी भी monetary वैल्यू आती है, जितनी भी मुद्रा आती है वो आसानी से उपलब्ध होती है लोगों को, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, एम थ्री को सुलभ मुद्रा कहते हैं, ठीक है। आपसे पूछा जा सकता है कि एम थ्री क्या कहलाती है, तो ये सुलभ मुद्रा कहलाती है, व्यापक मुद्रा कहलाती है। एम फोर में क्या आता है, एम थ्री के अंतर्गत जितनी भी सारी चीजें हैं वो आ जाएंगी, प्लस डाकघर की सकल जमाएं, टोटल जितना भी डाकघर का पैसा होता है हर चीज का, जिसमें मांग जमाएं भी सम्मिलित होती हैं, सावधिक जमाएं भी सम्मिलित होती हैं, वो सारा मिला करके जो है वो एम फोर के अंतर्गत आता है, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ प्रमुख वित्तीय संस्थानों के बारे में जिनकी स्थापना, उनके कार्य, उनके मुख्यालय से जुड़े हुए प्रश्न अक्सर करके परीक्षा में डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं। तो सबसे पहला है हमारा सिडबी, ठीक है। सिडबी को हम कहते हैं भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक। इसकी स्थापना नाइनटीन नाइंटी में हुई थी। हेड ऑफिस इसका लखनऊ में है और इसका काम है जितने भी लघु उद्योग होते हैं उनको बढ़ावा देना, वित्तीय उनको वित्तीय सहायता देना, फाइनेंशियल हेल्प करना उनकी और उनके डेवलपमेंट में सहायता देना, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट है आपका EXIM bank, export import bank, Bharat को भारतीय आयात निर्यात बैंक भी कहते हैं। इसकी स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ बयासी को हुई थी। इसका काम है देश विदेश के व्यापार को वित्तीय सुविधाएं प्रदान करना और उसको प्रमोट करना। इसके बाद में आता है नेशनल हाउसिंग बैंक, राष्ट्रीय आवास बैंक, उन्नीस सौ अट्ठासी में इसकी स्थापना हुई। देश के आवासीय वित्त की ये शीर्ष संस्था मानी जाती है। नाबार्ड कई बार पूछा गया है, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक इसको कहा जाता है। बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को इसकी स्थापना हुई थी।
इसके बाद में एल आई सी आपका लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन, भारतीय जीवन बीमा निगम इसको कहा जाता है। सितंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसकी स्थापना हुई, मुख्यालय इसका मुंबई में है। सेबी, हमने पहले भी सेबी के बारे में बात करी है, विस्तार से भी बात करी है, लेकिन क्योंकि एक वित्तीय संस्थान है तो मैंने इसके अंदर भी इसको रखा है। Security exchange board of India, भारतीय प्रतिभूति विनियमन बोर्ड, उन्नीस सौ अट्ठासी में इसको स्टेब्लिश किया गया था। I F C I भारतीय औद्योगिक वित्त निगम, ठीक है, उसकी जो स्थापना है वो उन्नीस सौ अड़तालीस में है। और आई सी आई सी आई भारतीय औद्योगिक साख एवं निवेश निगम, जनवरी उन्नीस सौ पचपन में इसकी स्थापना हुई थी। इसका जो काम है वो मध्यावधि एवं दीर्घावधि ऋणों को ऋण पत्र जो है उधार देने का काम आई सी आई सी आई करती है। I R B I भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक, बीस मार्च उन्नीस सौ पचासी को इसकी स्थापना हुई। इसका काम है बीमार और बंद औद्योगिक इकाइयों को, यानी जो ऐसी इंडस्ट्रियल यूनिट्स हैं जो आ, किसी भी कारणवश क्या हो गई हैं, बंद पड़ गई हैं या उनकी कंडीशन सही नहीं चल रही है, उनको फिर दोबारा से पुनर्जीवित करने का काम करना। U T I unit trust of India, एक फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ को इसकी स्थापना होती है। हेड ऑफिस इसकी मुंबई में है। काम क्या करती है? विभिन्न यूनिट स्कीमों में अपने यूनिटों को बेच करके जनता से पैसा या बचत एकत्रित करना और उसे फिर दोबारा से विभिन्न कंपनियों में इन्वेस्ट करने का काम यू टी आई का है। और इसके बाद में आपका H D F C आवास विकास वित्त निगम लिमिटेड, नाइनटीन सेवेंटी सेवन में इसकी स्थापना होती है। इतनी सारी जानकारी आपको यहाँ से याद रखनी है। छोटा सा सेशन था जिसमें हमने बहुत कम समय में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में डिस्कशन किया। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।